तो हेलो गाइस मेरा नाम है मेंग तो स्वागत आपका इहुरू जीडे 5 की फीडियो में तो गाइस हैं कैसे आप सब लोग आई होप आप सब बढ़ी आऊंगे लेकिन इन्होंने गलती कर दिये ट्रैवर के घर पर हमला कर दिया है तो फिलाल तो ट्रैवर का मेरे को कॉल आ गया था तो ट्रैवर कर रहा है कि माइकल मेरे पास एक भी वैपन नहीं है बस उसके पास एक नाइफ है और पालास के बंदों ने उसका घर घेर रखा है तो चल्दी से मेरे घर पर आ जा फिलाल तो मैं जैसे दैसे ना गाड़ी लेकर के पहुँच गया हूँ ट्रैवर के घर पर अब जल्दी से मेरे कोई काम कर लेना होगा यहाँ पर भाई ट्रैवर का घर इन्होंने हर तरफ से खेर रखा है और मेरे पास वैपन है कोई दिक्कत की बात नी है लेकिन अगर मैंने यहाँ से फाइट कर दिया तो यह लोग ना अंधा धून फाइरिंग कर देंगे ट्रैवर के घर के उपर और आपको पता है भाई उसका घर भी कितना जादा बेकार है एक टीन के डब्बे में तो वो रहता है और यहाँ पर ना हर तरफ बंदे खड़े हुए हैं तो मेरे को ना कुछ दिमाग लगा लेना होगा यहाँ पर क्योंकि ना इससे अच्छा कि अगर मैं यहाँ से फाइरिंग करूँ मैं इनके एक लोस चलता हूँ और यहाँ सबसे ज़्यादा कम सेक्यूर्टी लग रही है मेरे को देखो गाईस इदर उदर तो बंदे कड़े हैं तो बिल्कुल ना मैंने गाड़ी को बैक साइड तो पाक कर दिया है और एक तो लेस्टर की गाड़ी है भाई थोड़ा सा चक्कर ही है तो जल्दी से मैं भाग करके यहाँ से चलता हूँ और फिलाल तो ना बहुत ज़्यादा सेक्यूरिटी कर दिया पालास की उनमें दम नहीं है भाई कि मेरे को हाथ भी लगा दें उन्हें पाता है कि प्रेस्टेंट की सेक्यूरिटी और मिलिटरी का बंदा हमारे साथ रहता है तो माइकल को छूना इंपॉसिबर है देकिन ट्रैवर का उन्हें पाता है भाई यह वैकॉस में रहता है और garage को open करते है जल्दी से फिलाल guys garage हो चुका है यहाँ पर open और यह है एक door जो ट्रैवर के घर से connect है तो जल्दी से इसको unlock करने के try करते हैं और मेरे को लग रहा ना यह lock करते हैं पहले मैं ट्रैवर को एक call कर देता हूं या तो message करते हैं कि भाई चल्दी से ना आजा भाई चल्दी जैसे तैसे पहार निकल बस उठाले भाई पहली guys ट्रैवर से अपनी बात हो गई थी और ट्रैवर आ चुका है और देखो guys यहाँ पर कुछ बंदे आ गए हैं इसका तो ध्यान अपने उपर नहीं पड़ा क्योंकि नहीं यह थोड़ा side से था तो अब मेरे को नहीं इसको मारना चीए और चल्नी कली दर से उसके उपर ही लिटा दूगा बेटा और एक मिनट भाई दिक्कत होगी उसको भी मैंने पिस्टल दिये दिया चलनी कली दर से भाई क्या हैड मरा लेकिन एक मिनट अभे भाई ट्रैवर की एक आधी गूली लग गी है और इसने वेस्ट डाल रखी है और देख लो guys वापीस से ट्रैवर खड़ा हो गया यहां से ना हम लोग फाइले अपने गाड़ी के क्लूस तो पहुंच ही गए है और कुछ बंदे सामने के साइट भी है तो इनको भी मारना पड़ेगा क्योंकि ना अगर हम लोग इन्हें छोड़ करके जाएंगे और बाकी यार अपना पीछा करके हमें भी मार सकते हैं यहां पर देख रही हो भाई खतरनाक वाली फाइट हो ली है पूरी तो जैसे था इसे ना इंको खतम करना होगा और बंदे पहुत ज़्यादा यार सही मैं देख रही हो गाईज बहुत जादे हैं लेकिन वह ट्रैवर गेम बजा देंगा इनकी फिलाल जल्दी से ना और सही में भाई ट्रैवर देख रहूं लेकिन बंदा हार नहीं मान रहा है तब भी बैठ करके अपने को बचाने में लगा हुए और बाई सही में खतरनाक बंदा यार अभी मेरे को एरिया क्लियर करके ट्रैवर को उठाकर के लिए के जाना चीए इससे वहले कि ये मारा जाए खून बहुत जादा गिर गया और वो ना जमीन पे खतरनाक वाले तरीके से लेट चुका है एक में चल निकली दर से और कोई यहाँ है ना लेट्ट साइड में किसी के चुल मच रही है चल निकली दर से भाई पुलिस की आवाज भी आ रही है मेरे को तो एक काम करता हूँ जल्दी से न अबे स्टार्ट हो जा गाड़ी हाँ भाई गाड़ी अपनी हो चुकी है स्टार्ट और ट्रेवर को जैसे तैसे लिटाते हैं गाड़ी में फिलाल तो गाई इस तैसे पर मैंने ट्रेवर को लिटा दिया गाड़ी में और भाई ये पूरा बेहोश हो गया गूली के निशान देख रहे हो पहुल ज़्यादा गूली लगई है वेस्ट उसने डाल रखी है तो चैस से मरा तो वो नहीं है वैसे ट्रेवर ना मरे भाई अपना बेस्ट फ्रेंड है ट्रेवर भागाता हूं गाड़ी को ओके तो गाईस बंदे अपी और आ गए थे यार मैंने एक आदे बंदे को तो मार दिया है तो फिलाल हम लोग इदर से ले करके निकलते हैं अपनी गाड़ी को यहाँ से सीधा एक क्लीनिक पे और कुछ बंदे अभी भी क्लोज हैं भाई जी नोने पूरा दिमाग खराब कर रखा है यार अम्मिर को लग रहा है ना देखा जाएगा भाई बालास के तो मैं बाद में गेम बजा करके रख दूँगा आदे बंदे तो हमने मारी दिया है इनके फिलाल गाईज अपनी ना मैं गाड़ी को ले करके पहुच गयों एक क्लीनिक के बहुत ज़्यदा क्लोज जो है पलीटो बे में का लगी जमेल है और यह पागल अंटी बैटी थी पता नहीं क्या कर रही है जाने अकेली ही डांस कर रही है बैटकर करके अब भाई डॉक्टर का है यार एक तो मेरा पूरा दिमाग करा हो रहा किचन किचन में डॉक्टर थोड़ी होगा यार यहाँ पर एक चीफ मेडिकल है तो इसके अंदर चलते हैं खड़ा हो जल्दी भाई जल्दी खड़ा हो हमारा एक दोस्त है ठीक है बाई इदर अपने फ्रेंड को हमने यहाँ पर लिटा दिया ट्रैवर को और इसका इलाज वेगारा शुरू हो गया हो ना खून बहुत ज़्यादा निकल चुका है जैस वो बोल रहा है कि पुलिस भी आ सकती है F.I.R. करेंगे तो देखो यार अब ना हमें शाय से फाइन भी लग सकता है क्योंकि ना यह क्रिमिनल केसा एक तरह से यह तो जील भी हो सकती है अपने को यह लोग बोल रहे हैं कि हमें पहले पुलिस बुलानी पड़ेगी और फिर ह वो ना एक बार सारी स्टोरी मैं क्लियर बताता हूं कि बालास ने अपने ओपर अटेक कर दिया है और पता भाई लेस्टर हमें क्या करना चाहिए देख अगर मैं मिलिटरी को कॉल करूंगा उनका काम हो गया भाई मिलिटरी है प्रेसिडेंट भी अपने मंदत नहीं करेगा क्योंकि ना उन्होंने उनका एरिया उडवाना था उन्होंने एरिया उडवा दिया है तो एक काम करता हूँ चल्दी से लेस्टर को एक पर मैं कॉल करता हूँ और उससे पूछता हूँ कि बता भाई लेस्टर हमें क्या करना चाहिए ट्रैवर के भी गोली लगी हुई गया ओके तो गाइस फिलालना हमें पूरे एक खंटे होगी है लेस्टर से बात हुए और एक मिनट ये मैं क्या देख रहा हूँ ओ भाई डॉक्टर ट्रेवर के पीछे है ट्रेवर उठती भाग रहा है और एक मिनट इसके गूली तो कोई भी नहीं लगे है शायसी ये वैसी भी हुश हो गया होगा अरे सर अब वो हमारा फ्रेंट कुछ ऐसा गया हमें निकलना होगा अब भाई किसी की बाईक उठा करके भाग गया ये तो इधर से अब भाग लेकर यार एक मिनट भाई ट्रेवर भाईक लेकर भाग गया डॉक्टर उसके पीछे है और मैं उन दूनों के पीछे हूँ गाड़ी लेकर के तो एक तो ना ट्रेवर की हालेत भी बहुत जबेकार है क्योंकि जब मैं डॉक्टर के पास अभी खड़े हुआ था ना दो सेकिंड के लिए तो ये बोल रहा था कि वो मरीज है भाई क्या या साइको है यार वो अभी गूलिया निकली है मतलब एक आदी तो उसके लगी थी इन्होंने पूरा घाव बर दिया है उसी टाइम उठते भाईक पता नहीं कहा भाग रहा है मेरे को लग रहा है कि बाला से ना पका दिखाई नहीं दे रहा है एक तो मेरे पास गाड़ी ऐसी है ना लेस्टर की अपनी सूपरकार लेकर के आए तो अलग बात थी और वो क्या कट मार रहा है एक काम कर लेना होगा मेरे को जल्दी से अपनी गाड़ी को बगा करके यहां से निकल लेना होगा आब रुक चा मैंने बाचित कर रही है अब मैं टक कर मारूंगा तो यह गिर जाएगा और उतर के इसके पास वैपन भी होगा कि नहीं होगा अब मेरे को यह तो नहीं मालूम और यह क्या कारम कर दिया इसने अब भाई इसने मेरे से पचने के लिए एक्सिडेंट करवा दिया और जस्ती पर और अब जल्दी से ना हाईवे पर अपनी गाड़ी को उतारते हैं क्योंकि ना आदे कंटे से जाता हो गया और नजाने पता नहीं अब ट्रैवर कहां जा चुका है देख लो यार उसने का खतरनाक वाला दिमाग लगाया ऐसा कट मारा गाड़ी की उधर टक कर हुई और तो मेरे को अपनी काड़ी संभालते संभालते रेल वेट ट्रैक पर चड़ानी पड़े अब यार वह अपने हातों से तो जा चुका है अब पता नहीं वह कहां पर रहा या तो अपने घर गया है या तो सीदा बाला की location hack कर तो शहयसे वो करी लेगा क्योंकि Trevor की तो उसने पहले भी location hack करी है ना देखता हूँ एक बार फिलाल तो गाइस तब रहना हमें location पता चल गी है location है Wagos Kang के area में लेस्टर न अपने को बता दिया है एर यार मैं कैसे बूल गया ट्रैवर वेगोस का लीडर है और हो गुस्से में वेगोस क्याएंगी गया होगा अब मेरे को लग रहा ना वो भाई साब पूरी सेना त्यार कर रहा है और क्या गंदे वाला निकाल है मैंने भी ना देखे और एक मिनट ये ट्रैवर है ना और राइट साइड में उसकी बाईक उल्टी पल्टी पड़ी है अरे भाई इसने तो इंजन ही उसका कर दिया है देखो गाईस पता नहीं कहा किसकी बाईक उठाकर के हास्पिटल से ले करके भाई जंगली कुत्नों की तरह भाग है ना अबे यार मैं क्या बोलू ट्रैवर का भाई और ये तो पूरी सेना ले करके खड़ा है मेरे को लग रहा ना भाई पूरा बालास भी अपने अंडर करेगा ये आज अबे भाई ये तो बहुत जादा खतरनाक लेक्चर दे रहा है और इसके पूरी बालास के बंदे अपने गाड़ें ले करके रेडियो रखे है मेरे को लग रहा ना गाई इस बालास और वेगास के खतरनाक वाली जंग होने वाली है जिस आप से वो गुस्से मैं तो मैं एक काम करता हूँ अगर ये लुक जाएंगे न तो पक्का भाई वालास आज खतम होगी या तो ट्रेवर आज मरेगा तो मेरे को जैसे जैसे इनको कंट्रूल करना चाहिए और ट्रेवर भाई मेरी बास अभे भाई सबके गन लग रखिया यार एक काम करना होगा ट्रेवर यार ये तेरे तगड़े बंदे मेरे को पता है भाई ये शाप शूटर्स हैं तो ट्रेवर मेरी बास सुन हमें ठंटे दिमाग से काम लेना चाहिए लड़ाई जगड़े में अब भी तो कुछ भी नहीं रखिया मेरी बास सुन ले भाई ट्रेवर लेस्टर की मतलब लेते हैं हम लोग सब कुछ कर लेंगे अगर तेरी दिमाग में तो जल्दी बता फिलाल तो गाईस इस ट्राइम पर ट्रेवर कहा रहा ये अपने को बोल रहा है कि ग्रीन गैंग के एरिया में चलते हैं उन से कॉलैब करते हैं और इसने कुछ पैसे भी ले ली हैं और बोल रहा है कि इन पैसों को मैं ग्रीन गैंग के बंदों को दूँगा और उन्हें बोलोगा कि मेरे लिए एक काम करो भाई लेकिन रिस्क वाला काम है मैं अब भी बता दे रहा हूँ बताओ जो गाईस हमारी पहले फाइट हुई थी और ट्रैवर ने ही उनके ग्रीन गैंग का बंदा मारा था मतलब उनका में लीडर ट्रैवर ने मारा था और बाकी ना बोखो चारा खतरनाक तरही से ये और भी बंदे मारा था ट्रैवर और देखो गाईस मेरे कोई तो देखते ही वो लोग गुसे में आ जाएंगे ट्रैवर को भी देखते ही वो लोग हमें पीट भी सकते हैं अब रिस्क ले लिया है तो ग्रीन गैंग की एरिया में चलते हैं अगर को लैब हो जाता है तो बालास की तो हम लोग गेम बढ़ा देंगे यह तो गाइज गैंग वर्सिस गैंग का गेम प्ले हो गया है मेरे को तो लग रहा है फगात पहूं गाड़ी को जल्दी से फिलाल तो गाज इस नहीं पर ना हम अपनी गाड़ी को लेकर के ग्रीन गैंग की एरिया में आ गया हो और यहां जे ग्रीन गैंग के बंते नजर आने शुरूई हो गए होंगे अरे भाई मेरे को डर लग रहा है सही में डर वैसे इन से नहीं लग रहा लेकिन बेश्टी वाला काम है में तो फाइनली हम लोग पहुंच तो गए है अपनी टूटी वूटी गाड़ी को यहां पर पाक भी कर चुके है ट्रैवर मू मत बना थोड़ा अराम से आ भाई यहां बंदर हम लोग बस उन से प्यार से बात करेंगे अगर वो लोग नहीं माने तो हम लोग बस यार अराम से बाह अब मेरे को तो नहीं पाता इनका लीडर भी है भी है कि कोई नहीं है एक बंदा चौड में फैला हो रखा है और एक काम करता हूं यहां पर कुछ बंदे खड़े हैं एक बंदा सामने है यह इनका लीडर है क्या इस वाले बंदे से बाच्चित करके देखूंगा अगर यह बताता अपने को सीधे मुसे चोड़ो भाई वा तो फोन में घुसा हुआ है तो डिरेक्ट ना हम लोग इनसे पूछते हैं सब लोग अपने को घूर रहे हैं भाई मैं ब्लॉक करूंगा यार मेरा मूड निया भाई नई लड़ना ना मेरेको तेरे साथ मैं पहली अभे हटना इदर से नई लड़ना मेरेको मैं ब्लॉक करूंगा भाई तुम मुक्का मार के दिखा दे इतना दम निया बेटा तुम मेरे मुक्का मार देगा मैं पूरा कर लेना होगा मेरे को ना इधर से चल लेना होगा ठीक है बाई चलते हैं और इनके मुँन लगने वाले यह तो अपना कोई काम नि करेंगे तो हम लोग फ्रैंक्लिन और लमार को अगर लेकर किया है क्योंकि यह लोग रहोँ उनके अब मारूँगा बयारू कुछटल के ऐसा चला जाओंगा ना पता भी नहीं चलने वाला बैट भाई ट्रेवर यह लोग नहीं मानने वाले ट्राइवर भी देख देखें रहें मुखके खा कर के आया हूं और मैंने इसे चोटी नहीं नहीं है सबसे उपर बालाज फिर ग्रीन है और फिर वगास है तो देखो गाइस घ्रीन गैंग में बहुत ज़्यादा बंदें के बहुत पाउरसुल वैपन्स हैं और बहुत ज़्यादा तकडी इनके पास इन से फाइट करके कोई भी फाइदन नहीं हम लोग ता अपनी पेस और लमार देखो फाइट तो उनकी भी ग्रीन गैंग सुई थी अपने पीछे तो लेस्टर अभी तो अपने को घर बुला है वह कह रहा है कि ना देख हम एक काम करते हैं लमार और फ्रैंक्लिन की लोकेशन को हैक करने की पूरी ट्राइब करते हैं वह तो अपने मेंचिन था आपको पताओगा रिच मैन मेंशन और यहाँ पर ना अब लेस्टर अपने पुराने घर पर आया है क्योंकि उसके पास एक डिवाइस था जिससे यह हैट कर सकता है फ्रैंक्लीन और लमार की लोकिशन अब शैसे कर भी ली हो इसने मेरे को नी पता तो इसने अपने को बस कॉल करके का है कि मेरे पुराने घर पर आ जाओ और कितने समय बाद हम लोग लेस्टर के पूराने घर पर आई हैं यार अब चल्दी से हमेरा अंदर की साइट चल ले ना होगा अब एख खोल दे भाई लेस लेस्ट्र रेक तो न इसको इसी इशारा करो तब खोले गए है फिलाल तो गईस यहाँ पर टूर हुचुक अब ज.. से हम लोग चलते हैं अंदर और लेस्टर का हैं एक मिलाट लेस्टर का है बारी ट्रह बाईय टैयवर लिया लग रहे। ट्राइम पर ट्राइवर मेरे को तो यह लीडिस कपड़ी लग रहे हैं वहां से ना हम लोग एक गाड़ी उठाएंगे अपनी क्योंकि ना यार यह जो गाड़ी है आप समझ रहे हो इसकी हालत क्या बिकार होगी है और शीशे पूरे तूट चुके है तो यह पूरा रिपेर ह होगी काम करता हूं जल्दी से बैठते हैं अपनी गाड़ी में और एक काम कर ट्रेवर बैठो भाई जल्दी से हमें लमार और फ्रैंक्लिन की लोकेशन तो थोड़ी बहुत पता चल चुकी है और हम लोग डिरेक्ट उनकी लोकेशन पर जाएंगे और वहां जाकरके हम लोकेशन को ट्रेज करा है कि उनको नोटिफिकेशन कोई भी न जाए और चाहिए उनके पास कोई भी हैकिंग वाला तकड़ा समानों को लोग हमें डिटेक्ट निना करपा है तो देखा जाएगा भाई जैसे है पहले तो फिलाल ने इस टाइम पर मैं अपनी गाड़ी को ल तो हम लोग उसको उठाकर के चलने वाले हैं तो जल्दी से ना इसको हम लोग पत कर भाण करते हैं और यह वर कर पूला रिखे थे मैंने nggakं कूद रहा ना बोबी desires ना भी होई रहा है तो एक तो नहीं लग बोलेंगे बाहर के इतना काम नहीं आता जितना यह घर का ही काम देते हैं यावे यार क्या करूं भाई चीफ अब इसको भी रिपेर कर देना अगर पूरा नाम आनो ठीक है भाई चीफ यह अपनी गाड़ी तो पुरी रिपेर होगी है ल आता नहीं किस डॉलर में लेकर के आया था फिलाल तो मैं इसका भूल गया हूं अगर आपको याद हो कि मस्टाइग हम लोग किस प्राइज में लेकर के आये थे जुरूर से आप लोग एक पर कॉमेंट करके बता देना तो जल्दी से भाई लदो भाई ट्रक के अंदर हम ल अब भगाने को है तो भगाते हैं यहाद देखते हैं तो इस टाइपर अपने को लॉकेशन पता चल गई है और जो लॉकेशन है वह उसके हम लोग डूस है और यहाँ पर ना कुछ लोकेशन विल्डिंग रेकिज़ तो अम लोग फिलाल तो इस एरिया में आ गए है यह एर आपने ऊहाँ ऑपनी गार्डी घडी और यहाँ जोरा थे इसका मतलब वह यहाँ है तो गार्डी भी तो आपने वह यूज करता पॉरैी की पहले घ्लक महीता देग लात लेकर पूर Übermary नाइन उने हमें फोन करा उपर से हमारी टीम ही छोड़ दी अब सेक्यूरिटी न जाने पता नहीं किस बात की खड़िया इदर तो एक काम करता हूं कोई सेक्यूरिटी वाले से बातचित करूं क्या यह लोग तो देखी नहीं रहे हैं तो एक बार इससे पूरा ना पूछता ह हैं ओकी तो गाइस पिलाल मेरी सपद्दे से पूरी पात होगी और मैं तो पूरा भाई पागल हो गया था इससे बात करके और इसने अपने गोना थोड़ा आगी की साइट जाने को इशारा दिया है यह कह रहा है कि आगी की साइट जाओ सब पता चल जाएगा लेकिन तुम तो गरीब सही लग रहे हो अरे भाई मुपे ही लोग बेशती कर रहे हैं तो मैं क्या बोलू उसने ना अपने को बोला अगर तुम्हें कोई काम है हमारे बॉस से तो आगे तुम्हें दो बॉडिगाड दिख चाएंगे जो कि अपने को दिख चुके हैं अब चलते हैं सीद आँ और मारना शुरू करता हूं लेकिन एक मिनट इसको फोन आ गया इदर किसी का अँग देख रो ट्रैवर कहा रहा है कि भाई मेरा दिमाग करा वो रहा है लेकिन एक मिनट यह क्या है इसने अपने को परमीशन दे दिया अंदर जाने की अब यह कह रहा कि सर आप अब जा सकते हो मेरे को लग रहा है कि फ्रैंक्लिन और लमार ने कहीं से अपने को उपर से देख लिया है और उसने शाय से अपने को परमीशन दे दी होगी अंदर जाने की अब मेरे को लग रहा है जो पूरा अपार्टमेंट आ या तो पूरी बिल्डिंग है यह फ्रैंक्लिन यह लेकिन उनके पास इतना पैसा कहां से आ गया है यार मेरकोई यह चीज़ समझ मेज नहीं हा रही है अब काम करना होगा चल्दी से एक स्सक्यूरिटी वाला है second floor पर अपने से व्लोर पर जाना है एक स्क्यूरिटी वाला अपने को दिखेघा तो वही है इनका रूम तो यहां पर और भी रूम है जैसे कि आप तेख रूम पर अपने को जाना सेक्यूरिटी वाले रूम में तो जल्दी से चलते हैं लेकिन मेरे मन में डाउट है मैं अभी सोच रहा हूं फाइट नहीं करूंगा उनसे पहले अपने डाउट क्लियर करूंगा अपैस विलाल तो गाइस इसने आपने को परमीशन दे दी हैं अंदर जाने की तो यह कह रहा है कि फ्रैंक्लिन पॉस और लमार बॉस तो उनों अंदर की साइड है भाई इन्होंने कैसा बिसन शुरू कर लिया मेरे को यह चीज समझ नहीं आ रही है और घर तो बहुत ज़दा लग ले करके भाग रखके उपर से टीम छोड़ दिया हमारी इनको पीटे गया पकड़के एक पर इनसे पूरी बाचित करते हैं प्यार से फिलाल तो गाइस इस टाइम पर ना इन्होंने हमें शान्त करवा दिया है यह कह रहा है कि आज कल में हम तुमें कॉल करनी लगे थे तो म बड़े-बड़े माफिया उसमें शिप्स वेगरा लेने आते हैं और यह शिप्स के साथ कुछ ड्रक का भी काम कर रहा है कहरा कि अगर मेरे अंडर हैकर के काम करोगे तो तुमें पैसा पहुँजदा मिलेगा किसी से मागना नहीं पड़ेगा चाहे कुछ भी ले सकते हो लि लोग ड्रग्स देंगे ऐसा ही कुछ बता रहे हैं बाकी प्लैन मेरे को भी मालूम नहीं है अब देखा दाएगा गाईस हमें थोड़ा बहुत वेट कर लेना चाहिए बाके अगर इनो कोई चला के गरी वैपन अपने पास है तो दिक्कत कोई भी बात नहीं है तो ठीक है ग अपने चनल को भी चूर से करो सब्सक्राइब और चल्दी से भाई सब्सक्राइब लाइक कर दो मिलता है कि वीडियो में पाई गाईस लव यू आल